अंग्रेजों ने भारत पर 150 वर्षों तक राज किया ब्राम्हनों ने उनको भगाने के लिए हत्यार बंद आंदोलन क्यों चलाया जबकि भारत पर सबसे पहले हमला मुस्लिम शाशक मीर कासिम ने 712 इस्वी में किया उसके बाद महमूद गजनवी, मुहम्मद गौरी, चंगेज खान ने हमला किया और फिर कुतु बुद्धे नैबक, गुलाम वंच, तुगलक वंच, खिलजी वंच, लोदी वंच, फिर मुगल आदी वंचों ने भारत पर राज किया और खूब अचार किये लेकिन ब्राम्हन ने कोई क्रांती या कोई आंदोलन नहीं चलाया, फिर अंग्रेजों के खिलाफ ही क्यों क्रांती कर दी, आईए इस वीडियो में क्रांती और आंदोलन के वज़ा को समझने का प्रयास करते हैं, अंग्रेजों ने 1795 में अधिनियम 11 द्वारा शूद्रों को भी संपत्ती र प्रयास किया, जिसमें न्याय व्यवस्था समानता पर आधारित थी, 6 मई 1775 को इसी कानून द्वारा बंगाल के सामंत ब्रामन नंद कुमार देव को फांसी हुई थी, 1804 अधिनियम 3 द्वारा कन्या ब्रुन हत्या पर जोप अंग्रेजों ने लगाई, वरना लड़कियों को पैदा होते ही, तालू में अफीम चिपका कर मा के स्तन पर धतूरे का लेप लगा कर एवं गज़ा बना कर उसमें दूद भर कर डुबो कर मार दिया जाता था, 1813 में ब्रिटिस सरकार ने कानून बना कर सिक्षा ग्रहन करने की सभी जातियों और धर्मों के लोगों को अधिकार दिया, 1813 में अंग्रेजु ने दास प्रथा का अंत कानून बना कर गिया, 1817 में सामान नागरिक संहिता कानून बनाया, 1817 के पहले सजा का प्रावधान बन के आधार पर था, ड्रामन को कोई सजा नहीं होती थी और शुद्र को कठोर दन दिये जाते थे, अंग्र प्रेजों ने सजा का प्रावधान समान कर दिया, 1819 में अधिनियम साथ द्वारा ब्रामनों द्वारा शुद्ध स्त्रियों के शुद्धी कारण पर रोक लगाई गई, शुद्रों की साधी होने पर दुलहन को अपने दूले के घर न जाकर कम से कम तीन राद ब्रामन के घ परिव पुरुष दोनों को मंदिर में सिर पटक पटक कर चढ़ा देते थे, 1833 अधिनियम, 87 द्वारा सरकारी सेवा में भेद भाव पर रोक, अठात योग्यता ही सेवा का अधार स्विकार किया गया, तथा कमपनी के अधिन किसी भारतिया नागरी को जन, स्थान, धर, जा 1834 में पहला भारत्य विधी आयोग का गठन हुआ, कानून बनाने के व्यवस्ता जाती, वयन, धर्म और शेत्र की भावना से उपर उठकर करना आयोग का प्रमुक उद्देश था, 1835 प्रथम पूत्र को गंगा दान पर रोक लगाए, 7 मार्च 1835 को लौद मैकाले ने शिक् इच्छा को अंग्रेजी भाषा का माध्यम बनाया गया, 1835 को कानून बनाकर अंग्रेजों ने शुद्रों को कुर्सी पर बैठने का अधिकार दिया, दिसंबर 1839 के नियम सत्रा द्वारा विद्वाओं को जलाना अव्यद घोशित कर सती प्रता का अंत कर दिया गया, अमहनों के कहने से शुद्र अपनी लड़कियों को मंदिर की सेवा के लिए दान दे देते थे, मंदिर के पुजारे उनका शारिक शोषन करते थे, बच्चा पैदा होने पर उसे फेक देते थे और उस बच्चे को हरिजन नाम दे दिया करते थे, 1921 को जातेवार जनगन्ना के आकड़े के अनुसार, अकेले मदरास में कुल जन संक्या 4,23 लाग थी, जिसमें 2 लाग देवदासिया मंदिरों में पाड़ी थी, हाला कि ये प्रथा अभी विदक्षिन भारत के मंदिरों में चल रही है, 1837 अधिनियम द्वारा ठगी प्रथा का अंत कर दिया गया, 1849 में कलकता में एक बालिका विद्याले J.E.D. बेटर ने स्थापना किया, 1854 में अंग्रेजों ने तीन विश्व विद्याले कलकता मदराज और बॉम्बे में स्थापित किया, 1902 में विश्व विद्याले आयो नियुक्त किया गया, 6 अक्टूबर 1806 को अंग्रेजों ने इंडियन पैनल कोड बनाया, लॉर्ड मैकाले ने सदियों से जकड़े शूदरों की जंजीरों को काट दिया और भारत में जाती वर्ण और धर्म के बिना एक समान क्रिमिनल लौ लागू कर दिया, 1853 अंग्रेज ने कानून बना कर चरक पूजा पर रोक लगा दी, इस पूजा में आलिशान भवन एवं पुल नेर्मान पर शुद्रों को पकड़ पकड़ कर जिंदा चुनवा दिया जाता था, इस पूजा में मानिता थी कि भवन और पुल ज्यादा दिनों तक टिकाव रहेंगे, 1867 में बहु विवा प्रथा पर पूरे देश में प्रतिबन लगाने के उदेश से बंगाल सरकार ने एक कमिटी का गठन किया, 1871 में अंग्रेजों ने भारत में जातिवार गन्ना प्रारम की, यह जन गन्ना 1941 तक हुई, 1872 में सिविल मैरेज एक्ट द्वारा 14 वर्ष से कम आयू क कि कद्याएं एवं 18 वर्ष से कम आयू के लड़कों का विवा वर्जित करके बाल विवा पर रोक लगा दी गए, अंग्रेजों ने महार और चमार रेजिमेंट बना कर इन जातियों को सेना में भरती किया, लेकिन 1892 में ब्राम्हनों के दबाओं के कारण सेना में थबरो कमीटी को भारत में अंग्रेजों ने भेजा, यह कमीटी भारत में सभी जातियों का विधी मंदल में भागीदारी के लिए आया था, शावजी महराज के कहने पर पिछडों के नेता, भासकर राव जादव ने एवं अच्छूतों के नेता, डॉक्टर अंबेदकत अंग्रेजों ने अपने लोगों को विधी मंदल में भागीदारी के लिए मेमोरेंडम या निज्यापन दिया, अंग्रेजों ने 1919 में भारत सरकार अधिनियम का गठन किया, 1919 में अंग्रेजों ने ब्राम्हनों को जज़ बनने पर रोक लगा दी थी, और कहा था कि इनके अंदर नियाइक चरित्र नहीं होता है, अंग्रेजों के रहते 25 दिसंबर 1927 को डॉक्टर अंबेदकर द्वारा मनुस्मृति का देहन किया, मनुस्मृति में शूद्रों और महिलाओं को गुलाम तथा भोग की वस्तु समझा जाता था, एक पुरुष को अंगिनत शादिय करने का धार्मिक अधिकार है, महिला अधिकार विहीन तता दासी की स्थिती में थी, एक एक औरत के अंगिनत सौतने हुआ करती थी, औरते शूद्रों के लिए सिर्फ और सिर्फ गुलामे लिखा है, जिसको ब्रामन मनुने धर्म का नाम दिया है, फिर एक मार्च 1930 को डॉक स्थानून बना कर शूद्रों के सार्वजनिक स्थानों पर जाने का धिकार दिया, नवंबर 1927 में साइमन कमेशन की नियुक्ती की, जो 1928 में भारत के अच्छूत लोगों के स्थिती का सर्वे करके और उनको अतिरिक्त अधिकार देने के लिए आया, 24 सितंबर 1932 को अंग्रेजों ने कम्यूनल अवर्ड घोशित किया, जिसमें प्रमुक अधिकार दिये, 19 मार्च 1928 को बिगारी प्रथा के विरुत डॉक्तर अंबेटकर ने मुंबई विधान परिशत में आवाज उठाई, जिसके बाद अंग्रेजों ने इस प्रथा को समा कर दिया, अंग्रेजों ने 1 जुलाई 1942 से लेकर 10 सितंबर 1946 तक डॉक्तर अंबेटकर को वाइसराई की कारी साधन कॉंसिल में लेंबर मेंबर बनाया, लेबरों को डॉक्तर अंबेटकर ने 8.3 प्रतेशत प्रतिनिद्वित दिलवाया, 1937 में अंग्रेजों ने भारत में प ब्राम्हनों की भागिदारी को 100 प्रतिसत से 2.5 प्रतिसत पर लाकर खड़ा कर दिया, इन्हीं सब वज़ा से ब्राम्हनों ने अंग्रेजों के खिलाफ करांती शुरू कर दी, क्योंकि अंग्रेजों ने शूद्रों और महिलां को सारे अधिकार दे दिये थे, और सब जात जाए बहरत